Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं थार्नडाइक का उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत। ये सिद्धांत जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से प्रश्न हर बार आते हैं। अब यहाँ से प्रश्न किस टाइप के आते हैं? एक तो ये आता है कि उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत के और कौन-कौन से नाम हैं, इस थ्योरी के और अन्य कौन से नाम दिए गए हैं। थार्नडाइक, इन्हें एजुकेशन साइकोलॉजी के पिता कहा जाता है। इन्होंने किस पर प्रयोग किया, इनकी बुक का नाम क्या था और इन्होंने जो तीन नियम दिए थे, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम, उसके अंतर्गत क्या होता है। तो ये सभी प्रश्न जो हैं वो हम इस थ्योरी के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट रहती है क्योंकि कोई भी आपका टीचिंग एग्जाम हो वहाँ पर थार्नडाइक से क्वेश्चन जो है वो आते ही हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट ये पता करना है कि थार्नडाइक की थ्योरी का क्या नाम है। थार्नडाइक का उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत, इनकी थ्योरी का नाम क्या है? उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत, स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी। ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही हम समझेंगे क्योंकि एग्जाम में हमारे दोनों ही आ सकती हैं। थार्नडाइक, जिन्हें हम फादर ऑफ एजुकेशन साइकोलॉजी कहा जाता है, शिक्षा मनोविज्ञान के पिता कौन कहे जाते हैं? थार्नडाइक कहे जाते हैं। ये एक अमेरिकन मनोवैज्ञानिक थे। ये भी हमें याद रखना है कि थार्नडाइक कहाँ के मनोवैज्ञानिक थे? अमेरिकन के। थार्नडाइक प्रथम मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने पशुओं पर प्रयोग किए। अब ये लाइन जो है वो कई बार एग्जाम में पूछी गई है कि थार्नडाइक प्रथम मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने पशुओं पर प्रयोग किए। इनका सबसे पहला प्रयोग जो है वो एक भूखी बिल्ली पर हुआ जो कि 1912 ईस्वी में किया। तो आपको याद रखना है कि थार्नडाइक का प्रयोग किस पर किया गया उन्होंने? भूखी बिल्ली पर, ठीक है, और जो कि 1912 ईस्वी में किया। थार्नडाइक की बुक है एजुकेशन साइकोलॉजी, इसीलिए इन्हें एजुकेशन साइकोलॉजी के पिता भी कहते हैं। तो ये जो बुक है यह उन्होंने 1913 ईस्वी में लिखी। चलिए यहाँ से कई प्रश्न जो हैं वो आपके हो चुके हैं कि थार्नडाइक जो हैं वो फादर ऑफ एजुकेशन साइकोलॉजी कहे जाते हैं। ये एक अमेरिकन मनोवैज्ञानिक थे। सबसे पहले पशुओं पर प्रयोग करने वाले मनोवैज्ञानिक थार्नडाइक। थार्नडाइक ने किस पर प्रयोग किया? भूखी बिल्ली पर किया। इनकी बुक का क्या नाम था? Education psychology. थार्नडाइक का उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत के उपनाम। अब इस थ्योरी के अन्य नाम भी हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। SR Theory, इस थ्योरी को हम SR Theory कहते हैं। एस यानी स्टिमुलस जिसे उद्दीपक कहा जाता है, आर यानी रिस्पॉन्स जिसे अनुक्रिया कहा जाता है। उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत, stimulus response theory, SR theory. प्रयत्न व भूल का सिद्धांत, इस थ्योरी का अन्य नाम है प्रयत्न और भूल का सिद्धांत, ट्रायल एंड एरर थ्योरी।
तो आपके एग्जाम में इंग्लिश में ही यह लिखा हुआ आ सकता है कि ट्रायल एंड एरर थ्योरी किसकी है। तो इसीलिए मैं आपको कह रही हूँ हिंदी और इंग्लिश दोनों ही आपको याद रखनी होगी। संबंधवाद या बंध सिद्धांत, बॉन्ड थ्योरी। अब जो थार्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया उसमें उन्होंने उद्दीपक, उद्दीपक और अनुक्रिया इन दोनों के बीच में ऐसा संबंध बिठाया कि उनकी बॉन्डिंग जो है वो दिखाई देती है। ठीक है, भूखी बिल्ली का भोजन को प्राप्त करना और किस तरीके से प्रयास करना, किस तरीके से प्रयत्न करना, तो ये जो बॉन्डिंग है इसीलिए उन्होंने इस सिद्धांत को बंध सिद्धांत भी कहा। तो ये भी आपको विशेष तौर पे याद रखना है कि बंध सिद्धांत जो है वो किस सिद्धांत का उपनाम है। उत्तेजना अनुक्रिया का सिद्धांत, अब इसे हम उत्तेजना अनुक्रिया का सिद्धांत भी कहते हैं क्योंकि जितनी ज्यादा उत्तेजना होगी, जितना ज्यादा उत्तेजना होगी तो उसी के तरीके से उद्दीपक जो है वो अनुक्रिया करेगा, इसीलिए उत्तेजना अनुक्रिया का सिद्धांत कहा जाता है। तो चलिए, जो थार्नडाइक ने प्रयोग किया है भूखी बिल्ली पर उसे हम देखते हैं। देखिए ये डायग्राम में मैंने बिल्ली का बनाया है। थार्नडाइक ने क्या किया कि एक भूखी बिल्ली को एक पिंजरे में बंद कर दिया। अब उस बिल्ली को कुछ भी नहीं सिखाया गया था पहले। अब हम थार्नडाइक ने जो थ्योरी है प्रयत्न और भूल का सिद्धांत, इस थ्योरी में यही बताया गया है कि जो बिल्ली है वह एक तो भूखी है, बिल्ली का भूखा रहना बहुत जरूरी है, तभी वो प्रयत्न करेगी और बहुत सारी गलतियां करेगी और उसके कारण ही वह सीखेगी। उसके सामने एक उद्दीपक रखा गया, मछली। मछली जो वह वह स्टिमुलस यानी उद्दीपक का कार्य करती है और बिल्ली द्वारा बहुत सारी क्रियाएं की जाएंगी तो वो क्या है, रिस्पॉन्स। और इस उद्दीपक को प्राप्त करने के लिए बिल्ली ने जो अनुक्रियाएं की उसी के द्वारा वह अधिगम यानी सीखना उसका हो जाता है। अब बिल्ली के सामने भोजन रख दिया गया, लेकिन उसके सामने जो गेट है, दरवाजा, वह तभी खुलता यदि वह लीवर को प्रेस करती। चूंकि बिल्ली को पहले कुछ नहीं सिखाया गया तो वह बहुत सारे प्रयत्न करती है, उल्टे सीधे प्रयत्न करती है, जिसकी वजह से उसका पैर जो है वह इस लीवर पर पड़ता है, गेट खुलता है और वह अपने उद्दीपक को, भोजन को प्राप्त कर लेती है। उसे दोबारा से इसी तरीके से बंद किया जाता है। अब वह फिर से प्रयत्न करती है और उसके बाद दोबारा उसे यह भोजन प्राप्त हो जाता है। तीन चार बार ऐसा करने के बाद बिल्ली ने अब सीख लिया है कि जैसे ही लीवर पर पैर रखा जाएगा उसे उस, उसके उद्दीपक की प्राप्ति हो जाएगी। तो थार्नडाइक ने यहाँ इस तरीके से इस प्रयोग में यह निकाला कि यदि उद्दीपक सामने रख दिया जाए तो बहुत सारे प्रयत्नों से, बहुत सारे भूल से वह उद्दीपक को प्राप्त करने की कोशिश करती है और उन गलतियों से, उन कोशिशों से ही अपने उद्दीपक को प्राप्त कर लेती है। तो इसी तरीके से यदि मनुष्य पर यह प्रयोग किया जाए तो वह भी सीख जाता है बहुत सारी कोशिश करने के बाद। नेक्स्ट है प्रयास और त्रुटि सिद्धांत के प्रमुख सोपान। तो कौन-कौन से चरण हैं? सबसे पहले है चालक यानी ड्राइव। ड्राइव क्या है? भूख, जो कि बिल्ली को आगे प्रेरित करती है, जो कि उत्तेजना जागृत करती है, क्योंकि यदि बिल्ली भूखी ही नहीं रहती तो वो कोई भी प्रयत्न नहीं करती। ठीक है, तो यहाँ चालक का काम क्या कर रहा है? उसकी भूख। नेक्स्ट है लक्ष्य। लक्ष्य यानी गोल। अब बिल्ली का जो गोल है, लक्ष्य जो है वह है मछली को प्राप्त करना, लेकिन इसके बीच में जो रुकावट है, अवरोध, वह क्या आ रहा है? वह ब्लॉक, यानी कि वह जो पजल बॉक्स है, वह जो पिंजरा है, वह अवरोध का काम कर रहा है। अनियमित क्रियाएं। अनियमित क्रियाएं जो हैं उसका अर्थ यह है कि बिल्ली द्वारा बहुत उल्टे सीधे प्रयास किए गए, उसके बाद उसने वह मछली को प्राप्त किया। संयोगवश सफलता। अब देखिए, संयोगवश सफलता से उसे बहुत सारे जो प्रयास किए से प्रयास किए उससे उसे सफलता प्राप्त हुई, क्योंकि बिल्ली को ना तो सिखाया गया कि वह प्रेस करे लीवर को और उसे खाना प्राप्त हो जाए। यहाँ पर केवल संयोगवश यह कार्य हुआ और इसी संयोगवश के कारण वह तीन चार बार इन प्रयासों से, इन गलतियों से वह सीख गई। तो इसी तरीके से कहा जाता है कि मनुष्य भी यदि बहुत सारे प्रयत्न करे और बहुत सारी गलतियाँ करे तो उनसे वह सीख जाएगा। सही अनुक्रिया का चयन, और अंत में वह सही अनुक्रिया करके अपना कार्य पूरा कर लेती है। दृढ़ीकरण, लेकिन इसके लिए सबसे फर्स्ट यह होना चाहिए कि एक तो उत्तेजना होनी चाहिए और दृढ़ीकरण यानी कि फिक्सेशन होना चाहिए, क्यों, क्योंकि यदि बिल्ली का गोल ही नहीं होता, यानी उसके सामने जो उद्दीपक नहीं होता, मछली नहीं होती, तो वह कोई भी प्रयास नहीं करती। तो इसके लिए इस प्रयोग में यही बताया गया है कि एक तो जिस तरीके से एक घोड़ा जो होता है वह प्यासा होता है, तो यदि उसे प्यास लगी है तभी हम उसे तालाब तक ले जा सकते हैं, लेकिन यदि वह प्यासा नहीं है तो हम उसे नहीं ले जा सकते, क्योंकि वह यदि जबरदस्ती चला भी गया तब भी वह उसके लिए प्रयास नहीं करेगा। ठीक है, उसके बाद देखिए थार्नडाइक के प्रयास और त्रुटि सिद्धांत के प्रमुख सैद्धांतिक पक्ष कौन से हैं। यहाँ से भी प्रश्न बहुत आते हैं। अधिगम में प्रयास और त्रुटि समाहित होती है। बिल्कुल थार्नडाइक कहते हैं कि जो सीखना है उसमें प्रयास और जो गलतियाँ हैं वो समाहित होती हैं। जितना ज्यादा प्रयास किया जाएगा, जितना ज्यादा गलती की जाएगी, उसी से अधिगम होगा, उसी से सीखना होगा। अधिगम संबंधों या बंधन के बनने का परिणाम है, क्योंकि हमने देखा कि बिल्ली ने उद्दीपक के साथ एक बॉन्डिंग कर ली, ठीक है, संबंध बना लिया, इसीलिए थार्नडाइक ने इस सिद्धांत को संबंधवाद का सिद्धांत भी कहा। तो यह अधिगम जो है, यह सीखना किस वजह से हुआ, यह बंधन के बनने का परिणाम है।
अधिगम सूझबूझ सूझ युक्त ना होकर उत्तरोत्तर होता है। यहाँ पर सूझ, यहाँ पर अचानक से जो माइंड में एक आइडिया आ जाता है, अचानक से जो एक माइंड में बल्ब जल जाता है कि हाँ इस तरीके से ये चीज़ जो है वो हो सकती है, वह नहीं थी। यहाँ पर सूझ का कोई भी अर्थ नहीं था, यानी सूझ को नहीं लिया गया थार्नडाइक ने। उन्होंने कहा कि सूझ जरूरी नहीं है, बल्कि गलतियों से, प्रयत्नों से ही सीखता है। अधिगम संज्ञान पर आधारित ना होकर प्रत्यक्ष होता है। अधिगम जो है वह संज्ञान पर आधारित ना होकर प्रत्यक्ष होता है। जैसा देखता है मनुष्य उसी तरीके से वह सीखता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए थार्नडाइक के सिद्धांत में उन्होंने गलतियों को और प्रयासों को, प्रयत्नों को, इनको महत्व दी है। दूसरे उन्होंने कहा है कि यदि उद्दीपक के साथ संबंध बैठाया जाता है तो उस वजह से भी व्यक्ति उस चीज को सीख जाता है। थर्ड बात में उन्होंने यह कहा कि यहाँ पर सूझ का कोई महत्व नहीं है, यानी सूझ से कोई चीज नहीं सीखी जाती है, बल्कि यह तो केवल गलतियों से और प्रयत्नों से, प्रयासों से सीखी जाती है। इसीलिए प्रत्यक्ष जो अनुभव है वही अधिगम का कारण बनते हैं। अब यहाँ पर अधिगम के मुख्य तीन नियम जो हैं वह थार्नडाइक ने बताए, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ से कई बार प्रश्न आपके आया भी है। सबसे फर्स्ट उन्होंने दिया अभ्यास का नियम, सेकंड दिया उपयोग का अधिगम के मुख्य नियम। अधिगम के मुख्य तीन नियम बताए थार्नडाइक ने, जो कि आपको इनके नाम याद होने चाहिए। सबसे पहले दिया अभ्यास का नियम, लॉ ऑफ एक्सरसाइज। सेकंड दिया प्रभाव का नियम, लॉ ऑफ इफेक्ट। तत्परता का नियम, लॉ ऑफ रेडीनेस। तो याद होने चाहिए अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम और तत्परता का नियम। अब हम इन्हें समझते हैं। अभ्यास का नियम कहता है कि यदि बार-बार अभ्यास की जाती है तो अधिगम होता है, तो वह सीखता है। जिस तरीके से बिल्ली ने बार-बार अभ्यास किया, प्रयत्न किया और वह सीख गई। इसके अंतर्गत दो नियम आते हैं, उपयोग का नियम या अनुप्रयोग का नियम। उपयोग का नियम जो कि स्मृति पर आधारित है, यानी अगर किसी चीज का कोई उपयोग होता है तो वह चीज जल्दी से याद हो जाती है, क्योंकि उस बिल्ली ने बार-बार प्रयोग किया, प्रयोग करने पर ही वह चीज उसे याद हो गई, तो ये इस वजह से उसे अधिगम हुआ। अनुप्रयोग का नियम यह कहता है कि यदि हम बार-बार प्रयत्न ही नहीं करेंगे, अभ्यास ही नहीं करेंगे, तो कुछ समय बाद वह विस्मृत हो जाएगी, यानी हम भूल जाते हैं। आप ही मान लीजिए कि यदि आपके एग्जाम आने वाला हो और आप उसकी बार-बार प्रैक्टिस करते हैं तो वह आपकी स्मृति पर आधारित होती है, उस चीज़ को आप बहुत अच्छे तरीके से सीख जाते हैं। लेकिन यदि आप प्रयोग ही नहीं करेंगे और बीच में गैप कर देंगे, छोड़ देंगे, आपने प्रयत्न नहीं किया, तो वह आपकी विस्मरण में चला जाएगा, यानी आप वह उस चीज़ को भूल जाएंगे। वहाँ पर आपकी जो स्टिमुलस रिस्पॉन्स बॉन्ड है वह कमज़ोर पड़ जाएगी और आप उस चीज़ को भूल जाएंगे।
सेकंड है प्रभाव का नियम, सफलता असफलता का विशेष महत्व अधिगम में होता है। अब यहाँ पर उन्होंने दो प्रकार बताए कि सुखद अनुभव और दुखद अनुभव। यदि किसी भी उद्दीपक को प्राप्त करने पर सुख की अनुभूति होती है तो जल्दी सीखता है, ज्यादा सीखता है। यदि उसी चीज को सीखने में व्यक्ति को दुख की अनुभूति होती है तो वह कम सीखता है। मान लीजिए अगर उस बिल्ली जो भूखी थी उसके सामने जो उद्दीपक रखा था और उद्दीपक जो है वह उसे जब उसने प्रयास किया तो उसे प्राप्त हो गई, उसके मछली प्राप्त हो गई, तो अब उसने सीख लिया। यदि वह भूखी होती और प्रयास करती, एक बार भोजन उसके सामने रख दिया जाता, दूसरी बार वहाँ से हटा लिया जाता और उसे इतने प्रयासों के बाद भी यदि उसे वस्तु प्राप्त नहीं होती, उद्दीपक प्राप्त नहीं होता, तब वह प्रयास ही नहीं करने को तैयार होती अगली बार, ठीक है, तो जिससे उसे दुखद की अनुभूति होती और वह उसका सीखना क्या हो जाता, कम हो जाता। नेक्स्ट है तत्परता का नियम। यदि कार्य के प्रति तत्पर हो, यहाँ मैंने जैसे घोड़े का एग्जाम्पल लिया, यदि घोड़ा जो है वह पानी पीने के लिए तत्पर है, ठीक है, तो वह उस चीज को बहुत जल्दी सीख जाएगा क्योंकि उसे प्यास लगी है। जिस तरीके से बिल्ली भूखी थी तो उसने क्या किया, वो तत्पर थी उद्दीपक को प्राप्त करने के लिए और घोड़ा जो था वो पानी पीने के लिए तत्पर था, तो इसी तरीके से वह बहुत अच्छे तरीके से सीख जाती है। तो यहाँ तत्परता का नियम जो है वह भी लागू होता है सीखने में। सीखने वाले बालक में सीखने की प्रबल इच्छा होनी चाहिए। अब हमारी अगर सीखने की इच्छा ही नहीं है तो हम उस चीज़ को नहीं सीख सकते हैं, क्योंकि यदि सिखा भी दी जाए और वहाँ इच्छा ही नहीं है तो कुछ समय बाद वो भूल जाते हैं। तो तत्परता का नियम जो है वह भी सीखने पर निर्भर करता है। तो ये तो मुख्य नियम थे जो आपको याद होने हैं कि अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम और तत्परता का नियम जो कि अधिगम को प्रभावित करता है। उसके बाद कुछ थार्नडाइक ने गौण नियम भी दिए। बहु अनुक्रिया का नियम। सीखने के दौरान अनेक प्रयास थार्नडाइक का प्रयत्न और भूल द्वारा सीखने का सिद्धांत इसी नियम पर आधारित है। देखिए, बहु अनुक्रिया का नियम, सीखने के दौरान बहुत सारे प्रयास करना, यही नियम जो है वह गौण नियम कहलाता है कि सीखने के दौरान उसने अनेक प्रयास किए थे, जिस तरीके से बिल्ली ने बहुत सारे प्रयास किए थे। तो जो प्रयत्न और भूल द्वारा सीखने का सिद्धांत है वह इस नियम पर आधारित है। किस नियम पर? बहु अनुक्रिया नियम पर आधारित है, यानी बहुत सारी क्रियाएं करने पर ही अधिगम होता है। नेक्स्ट है मानसिक स्थिति या मनोवृत्ति का नियम। यह नियम कहता है कि मानसिक रूप से तैयार होने पर सीखना ज़्यादा होता है। यदि पहले से ही प्रिपेयर हैं कि इस चीज़ को सीखना चाहते हैं तो अधिगम और अधिक होता है, यानी हमारी मानसिक स्थिति जो है वह भी निर्भर करती है अधिगम पर।
आंशिक क्रिया का नियम। आंशिक क्रिया का नियम कहता है कि विभिन्न प्रयासों से आंशिक क्रिया या सूझ द्वारा सीखना होता है। अब देखिए थार्नडाइक का जो मुख्य नियम है वहां पर हमने सूझ की बात नहीं की, क्योंकि वहां पर सूझ का कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि बिल्ली ने तो प्रयत्न किया था, प्रयास किया था, गलतियां की थी, अचानक से उसके माइंड में यह चीज नहीं आई थी कि लीवर किस तरीके से खोला जाए। ठीक है, तो आंशिक क्रिया का नियम यह कहता है कि विभिन्न प्रयासों से आंशिक क्रिया या सूझ द्वारा सीखना होता है। ठीक है, तो आपको ये चीज याद रखनी है, इसीलिए यह गौण नियम में आता है, मुख्य नियम में नहीं। समानता का नियम, लॉ ऑफ एनालॉजी, पूर्व अधिगम के अनुभव से समानता होने पर सीखना आसान होता है। अब यह नियम यह कहता है कि यदि पहले का अधिगम जो है उसी के अनुरूप, उसी के अनुरूप या समान यदि दोबारा से वह कार्य सामने दिखाई देता है तो सीखना और भी आसान हो जाता है। साहचर्य परिवर्तन का नियम, लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग, ये कहता है कि एस आर यानी स्टिमुलस रिस्पॉन्स से जुड़ी वस्तुओं के साथ भी साहचर्य स्थापित हो जाता है। अब जैसे कि इस नियम के बारे में हम पावलोव की थ्योरी में देखते हैं कि जिस तरीके से पावलोव जो है उन्होंने प्रयोग कुत्ते पर किया था। अब कुत्ते के मुंह में लार तभी आती थी जब उसे क्या दिखाया जाता था, खाना दिखाया जाता था, भोजन दिखाया जाता था। तो जब घंटी बजाई जाती थी तो वो भोजन प्राप्त कर लेता था, लेकिन घंटी भोजन प्राप्त करने और घंटी बजाने के बीच में जो बर्तन था, जो बर्तन था वह एसआर से जुड़ी वस्तु का काम कर रहा था। तो बर्तन के साथ भी कुत्ते ने अपना साहचर्य स्थापित कर लिया था, क्योंकि कई बार उसके सामने केवल बर्तन ही मात्र आने से ही उसके मुंह में लार आना प्रारंभ हो गई थी। तो यह नियम यही कहता है कि यदि स्टिमुलस रिस्पॉन्स से जुड़ी वस्तुएं जो होती हैं उनके साथ भी साहचर्य स्थापित हो जाता है।